स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। तो UP Board से बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुका है और देख सकते हैं क्या बड़ी खुशखबरी आया हुआ है। UP Board compartment परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन कल से। तो जो विद्यार्थी एक विषय में फेल हो चुके हैं उनके लिए जो है बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुका है। और देख सकते हैं खबर प्रयागराज से खबर को प्रकाशित किया गया है। UP Board के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा में जिन विद्यार्थियों को कंपार्टमेंट आया है वह कंपार्टमेंट परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन 17 मई से 7 जून रात्रि 12 बजे तक कर सकते हैं। तो जो विद्यार्थी एक विषय में या दो विषय में फेल हैं उनके मार्कशीट पर कंपार्टमेंट लिखा हुआ है तो वह आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद आवेदन स्वीकार नहीं होगा। मतलब 17 मई से 7 जून के बीच में आप सभी विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। यदि आप एक विषय में या दो विषय में फेल हैं और आपके मार्कशीट पर कंपार्टमेंट लिखा हुआ है तो आप आवेदन कर सकते हैं। उसकी परीक्षा जो है जून सात जून के बाद जो एक टाइम टेबल जारी किया जाएगा, उसमें परीक्षा तिथि रहेगा, उसमें आप सभी विद्यार्थी अपना परीक्षा दे करके जिस विषय में फेल हैं वह विषय पास हो सकते हैं। अगला देख सकते हैं खबर, बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ला के मुताबिक हाई स्कूल में इम्प्रूवमेंट परीक्षा के अंतर्गत परीक्षार्थी अपने अनुत्तीर्ण हुए एक विषय तथा कंपार्टमेंट के अंतर्गत परीक्षार्थी अपने अनुत्तीर्ण हुए दो विषयों में से किसी एक विषय की परीक्षा में ही शामिल हो सकते हैं। परीक्षा शुल्क भी आपको देना है दो सौ छप्पन रुपया पचास पैसा जो है निर्धारित किया गया, मतलब एक पेपर का जो है दो सौ छप्पन रुपया पचास पैसा देना है। वही इंटर कंपार्टमेंट परीक्षा के अंतर्गत मानविकी, वैज्ञानिकी और वाणिज्य वर्ग के किसी एक विषय कृषि भाग एक एवं दो में से किसी एक प्रश्न पत्र और व्यावसायिक वर्ग में ट्रेड विषय में किसी एक प्रश्न पत्र में अनुत्तीर्ण परीक्षार्थी कंपार्टमेंट परीक्षा में अर्ह मान जाएंगे। मतलब जो इंटरमीडिएट के जो विद्यार्थी यदि एक विषय में फेल हैं तो वह फॉर्म डाल करके परीक्षा दे करके पास हो सकते हैं। तो एक विषय वाले ही विद्यार्थी फॉर्म को भरेंगे। और हाई स्कूल में यदि एक विषय में फेल हैं या दो विषय में फेल हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इंटरमीडिएट में एक विषय में यदि फेल हैं तो केवल जो है उन्हीं विद्यार्थी जो है कंपार्टमेंट का फॉर्म भर सकते हैं। तो अभी जो है इसका पीडीएफ जो है जारी नहीं किया गया है वेबसाइट से, तो बहुत जल्द जो है इसका लिंक भी जारी हो जाएगा और वहां से आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। तो आज के ये वीडियो आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि UP Board का पल पल का खबर इस चैनल के माध्यम से देता रहता हूं। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।